हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of cups and solitude. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां थ्री ऑफ कप्स का कार्ड सरफेस लेवल के लिए सोशलाइज करने की बात करता है, ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट करने की बात करता है, वहीं सॉलिट्यूड का कार्ड डीपर लेवल पे या फिर मन ही मन एक अकेलापन चाहने की या फिर एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है। और कितनी बारी होता है Taurus, हम बहुत सारे लोगों से घिरे हुए होते हैं लेकिन फिर भी एक अकेलापन हम महसूस कर रहे होते हैं। तो कुछ ऐसा भी कुछ Taurus के लिए रह सकता है। और इन जनरल के लिए देखें तो इस वीक आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा लोगों से सोशलाइज करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आपकी ज़्यादा मीटिंग्स हो रही हैं, ज़्यादा आप लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं। और देखिए अगेन सरफेस लेवल पे आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन कहीं डीपर लेवल के लिए आप चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि आप मन से या फिर दिल से इन्हीं सब चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। किसी चीज़ को लेकर एक गहरी सोच में भी कुछ Taurus रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ Taurus के लिए हो सकता है कि एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में है, जहाँ पे चीज़ों के बारे में बहुत डीपली आप सोच रहे हैं या फिर बहुत डीपली उनको समझना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप you know कोई वर्कशॉप अटेंड कर रहे हैं जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी बहुत सारे लोग हैं और साथ ही साथ लर्निंग भी हो रही है। तो ओवरऑल देखिए ये वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन, कोई गेट टुगेदर, कोई रीयूनियन आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट से ही रिलेटेड कोई चीज़ आप अपने कोलीग्स के साथ, कोवर्कर्स के साथ सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of pentacles and movement choices decisions. और देखिए सबसे पहली बात ये पेंटिकल्स का कार्ड है तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों पे या तो फोकस है या फिर इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदा इस वीक होता हुआ दिख रहा है। और किसी भी news, email, message, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं तो वो भी इस वीक आपको मिलती हुई दिख रही है। और देखिए ये न्यूज़ या फिर ये फ़ोन कॉल, मैसेज कहीं एक छोटी मोटी सी स्टेबिलिटी लाता हुआ दिख रहा है, सिक्योरिटी आपकी लाइफ में लाता हुआ दिख रहा है। और ओवरऑल के लिए देखिए बहुत ही डिवोशन, बहुत ही डेडिकेशन जो भी आप काम कर रहे हैं उसी के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और उसी से ही रिलेटेड या अदरवाइज भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई नॉलेज आप गेन करना चाह रहे हैं, कोई स्किल आप अपडेट करना चाह रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए मूवमेंट, चॉइसेस, डिसीजंस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है और कहीं आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एक शिफ्ट भी चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है जस्ट ब्रीथ। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी चीज़ को लेकर अगर आप थोड़ा सा थका हुआ महसूस कर रहे हैं या फिर ज़्यादा थकावट हो रही है, कुछ के लिए मेंटली हो सकता है, कुछ के लिए इमोशनली हो सकता है, कुछ के लिए फिजिकली हो सकता है, तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप साथ ही साथ थोड़ा थोड़ा रेस्ट भी लेते रहें, अपनी एनर्जीज़ को भी रिजुविनेट करते रहें। नटशेल में देखिए अपने आप को इतना आप एग्जॉस्ट ना कर दें कि फिर आगे जाके परेशान हो। तो फिर से देखिए कोई सोच अगर बहुत ज़्यादा चल रही है, और यहाँ पे सॉलिट्यूड के कार्ड में हमने देखा भी आप बहुत डीपली you know चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, सोचना चाह रहे हैं, तो देखिए अगेन चीज़ों को समझें, सोचें, लेकिन इतना ना डीप चले जाएं कि फिर ओवर थिंकिंग हो जाए और आप परेशान हों। और फिर देखिए ये भी हो सकता है कि मेंटली आप एग्जॉस्ट हों, और इसीलिए शायद यहाँ पे जस्ट ब्रीथ का कार्ड कहता है कि साथ ही साथ अपने आप को आराम ज़रूर दें, साथ ही साथ अपनी एनर्जीज़ को आप रिजुविनेट ज़रूर करें। और देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए भी आप थोड़ा सा डिवोशन और डेडिकेशन के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं तो ये भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन ओवर कुछ भी ना करें। नटशेल में अपने आप को बहुत ज़्यादा इस वीक आप ना थकाएं, साथ ही साथ रेस्ट ज़रूर करें, अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट ज़रूर करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैप्रिकॉन साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।